नमस्कार बच्चों, आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट आ रही है सीबीएसई की तरफ से, जो थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था कि पीएमओ की आज मीटिंग हो रही है एजुकेशन मिनिस्टर के साथ, सीबीएसई ऑफिशियल के साथ, जिसमें बड़ा डिसीजन लिया जा सकता है। आपके एग्जाम पोस्टपोन हो सकते हैं या फिर अल्टरनेट ऑप्शन के बारे में भी सोचा जाएगा। तो जो बड़ी अपडेट आ रही है उसमें सबसे बड़ी अपडेट क्लास टेंथ के लिए, क्लास टेंथ के Board Exam इस बार कैंसिल कर दिए गए, यानी कि आपके Board Exam होंगे वो जो होने वाले थे वो कैंसिल हो गए हैं, पोस्टपोन नहीं किए गए हैं। आप रिलैक्स रहिए, चिंता मत कीजिए, आप राहत की सांस ले सकते हो, आप नेक्स्ट क्लास में चले गए हो। अब बात आती है कि आपका रिजल्ट कैसे प्रिपेयर किया जाएगा। आपके जो प्री बोर्ड के एग्जाम हुए थे उसी बेस पर आपका रिजल्ट प्रिपेयर किया जाएगा। दूसरा, आपको मौका दिया जाएगा, अगर आप उन मार्क्स से जो भी आपको ग्रेड्स दिए जाएंगे आप अगर सेटिस्फाई नहीं होते हो तो आपको एक मौका दिया जाएगा, जब सिचुएशन अंडर कंट्रोल होगी तो आप दोबारा से एग्जाम भी दे सकते हो। दूसरी जो न्यूज़ आ रही है नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए, जो Delhi के स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि बोर्ड के एग्जाम नहीं हो रहे, it means ninth और इलेवेंथ के एनुअल एग्जाम जो मई के फर्स्ट वीक से होने थे वो भी नहीं होंगे। उनका रिजल्ट भी प्रिपेयर किया जाएगा। उनकी जो रिजल्ट प्रिपरेशन का बेस होगा वो रहेगा मिड टर्म के एग्जाम। तो पहली टेंथ क्लास के लिए बड़ी न्यूज़ है, उसके बाद नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास यानी कि इन तीनों क्लास के लिए एक राहत भरी खबर आई है, आप रिलैक्स होकर के अपनी नेक्स्ट क्लास की प्रिपरेशन कर सकते हो। उसके साथ साथ ट्वेल्थ क्लास के लिए भी एक बड़ी अपडेट है, उनके एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है क्योंकि उनके एग्जाम को कैंसिल नहीं किया जा सकता, कॉलेज में एडमिशन का बेस वही बनता है, तो इसलिए उनके एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है। न्यू जो डेट शीट की बात है तो वो रिव्यू की जाएगी सिचुएशन को फर्स्ट ऑफ जून को, उसके बाद डिसीजन लिया जाएगा कि उनकी न्यू डेट शीट क्या रहेगी, कब से एग्जाम किए जा सकते हैं। तो अभी जो अपडेट है नाइन्थ के लिए, इलेवेंथ के लिए Mid Term Exam के बेस पे रिजल्ट बनेगा, नेक्स्ट क्लास में आप प्रमोट हो गए हो उसी रिजल्ट के बेस पर जैसे आपके एग्जाम हुए। दूसरी जो अपडेट टेंथ के लिए Board Exam नहीं होने वाले, ट्वेल्थ के Board Exam पोस्टपोन हो गए। तो उम्मीद करता हूँ आपके लिए एक अच्छी न्यूज़ रही होगी और ऐसे ही आप अपनी स्टडी पर फोकस करते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। Thank you, bye bye, have a nice day.